अगर आप इसके थ्रू अपनी स्क्रीन मिरर कर रहे हो अपने Windows के अंदर, तब आपको यहाँ पे जीरो परसेंट मतलब एक बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे मतलब कोई भी लेटेंसी देखने को नहीं मिलेगी कि आप फोन में कुछ और खेल रहे हो और आपके Windows में मिरर थोड़ी देर बाद में हो रहा है, तो ये इशू आपको नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों को अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन की जो स्क्रीन है वो मिरर करनी है अपने Windows के लैपटॉप के ऊपर, तो वो कैसे कर सकते हैं। सबसे बड़ा इशू आता है Windows 7 और Windows 8 के साथ, जिन लोगों के पास Windows 7 और 8 है। इस वाली वीडियो में सारी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और फ्री वाले सॉफ्टवेयर मैं बताने वाला हूँ। सबसे बेस्ट, अगर आप लाइव स्ट्रीम भी करने वाले हैं तब भी इन सॉफ्टवेयर का आप यूज़ कर सकते हैं। तो हम स्क्रीन को जो मिरर करेंगे वो दो मेथड से करेंगे, एक तो है केबल के थ्रू और एक है वायरलेस। तो फटाफट चलते हैं पहले तरीके के साथ। Windows वायरलेस कनेक्ट सॉफ्टवेयर जो कि Windows के अंदर प्री इंस्टॉल्ड आता है और कुछ कुछ सॉफ्टवेयर में कुछ कुछ लैपटॉप्स होते हैं जिसमें वो प्री इंस्टॉल्ड नहीं आता, तब आप ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो जिससे मैंने बताया कि कहाँ से आप उस चीज़ को एक्टिव करोगे अपने Windows के अंदर। तो इस वाले मेथड के अंदर बेसिकली आपको किसी भी तरह की कोई USB की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये वायरलेस मेथड होने वाला है। अपने मोबाइल के अंदर कास्ट नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अगर आप एमआई का यूज़ कर रहे हैं, और अगर आप Realme का यूज़ कर रहे हैं तो स्क्रीन मिरर नाम से देखने को मिलेगा, और अगर किसी और कंपनी का यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है उसमें थोड़ा बहुत नाम चेंज कर दिया हो, तब आपको गूगल पे सर्च कर लेना है। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको Realme के मोबाइल में करके दिखा देता हूँ।
तो सबसे पहले आप लोगों को Windows के अंदर जो कनेक्ट नाम की एप्लीकेशन है वो ओपन करनी है। ये आपको सी सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही आपका कनेक्ट नाम का जो सॉफ्टवेयर है वो ओपन होगा, वहाँ पे आपको आपका कंप्यूटर का नाम लिखा हुआ जाएगा जो कि मेरा है वीवो। तो अब आपको आपके मोबाइल के अंदर जो मल्टी स्क्रीन नाम का ऑप्शन है या फिर जो भी आपके ऑप्शन है वो आपको गूगल कर लेना है। यहाँ पे आपको आपको कंप्यूटर का नाम शो हो रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप सिंपली इसको कनेक्ट कर लेंगे। जैसा कि मेरा मिरर होना स्टार्ट हो चुका है। अगर यहाँ पे आप कोई गेम चलाएंगे या फिर कोई वीडियो प्ले करेंगे तो वो ऑटोमेटिक अलग शेप में आ जाएगा, जैसे कि वो लैंडस्केप में है या फिर वर्टिकल है।
दूसरे मेथड पे आते हैं जो कि है स्क्रिप्ट। बेसिकली ये एक ओपन सोर्स स्क्रिप्ट है जो कि आपको गिटहब पे मिल जाएगी। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दूंगा। इसके बारे में बात करते हैं एक बार थोड़ा सा। अगर आप इसके थ्रू अपनी स्क्रीन मिरर कर रहे हो अपने Windows के अंदर, तब आपको यहाँ पे जीरो परसेंट मतलब एक बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे मतलब कोई भी लेटेंसी देखने को नहीं मिलेगी कि आप फोन में कुछ और खेल रहे हो और आपके Windows में मिरर थोड़ी देर बाद में हो रहा है, तो ये इशू आपको नहीं देखने को मिलेगा। और इसके अंदर जो क्लियरिटी आती है वो I think सबसे ज़्यादा बेस्ट है, नेक्स्ट लेवल की क्लियरिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि I think और किसी सॉफ्टवेयर में नहीं आती जहां तक मैंने ट्राई किए हैं। तो सिंपली यार आपको जो स्क्रिप्ट है वो डाउनलोड करनी है। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस स्क्रिप्ट का, गिटहब के पहुंच पर आप पहुंच जाएंगे और वहीं से आपको डाउनलोड करना है, जैसे कि मैं बता रहा हूँ इस वाले वीडियो में।
तो आपको सिंपली अपने गूगल में जाके scrcpy नाम से सर्च करना है इसको। गिटहब एक काफ़ी ट्रस्टेड सोर्स है जहाँ से आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप इसको ओपन करेंगे, राइट हैंड साइड में थोड़ा सा नीचे आपको इसका वर्जन लिखा हुआ आएगा रिलीज के नीचे, तो इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पेज के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी फाइलें देखने को मिलेगी। अगर आपका जो लैपटॉप है वो बत्तीस बिट के लिए है तो आपको विन थर्टी टू डाउनलोड करनी है जे फाइल, और अगर आपका लैपटॉप चौंसठ बिट है तो आपको चौंसठ बिट डाउनलोड करना है। तो मेरा चौंसठ बिट है तो मैंने चौंसठ बिट डाउनलोड कर लिया है, जिसमें लिखा हुआ था विन सिक्सटी फोर।
ये फाइल एक जिप फाइल में डाउनलोड होगी, तो इसको सेवन जिप या फिर विनरेर के थ्रू हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। ये बेसिकली एक सॉफ्टवेयर है जो कि फ्री है। अब ये एक फोल्डर बन चुका है। अब इस फोल्डर के अंदर ये हमारी मेन चीज़ें हैं जो भी हमें चाहिए। जितनी भी आपको एप्लीकेशन दिख रही है इनमें से कोई भी चीज़ डिलीट नहीं होनी चाहिए।
अब आपको अपने मोबाइल के अंदर एक सेटिंग करनी होगी, USB डबिंग को इनेबल करना होगा और वो इनेबल करना बहुत ज़्यादा सिंपल है। आप अपने मोबाइल के डेवलपर मोड में जा सकते हैं, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है ये वाली सेटिंग। वहाँ पे जैसे आप इसको इनेबल कर देंगे उसके बाद आपको USB के थ्रू अपने मोबाइल को और अपने PC को कनेक्ट करना है। मोबाइल को कनेक्ट करने के बाद आपको और कोई ऑप्शन नहीं छेड़ना है, सिंपली आपको जो फोल्डर आपने डाउनलोड किया था अपने PC के अंदर उसमें स्क्रिप्ट नाम की एक एप्लीकेशन पड़ी होगी, उस पर डबल क्लिक करके ऑन करना है और कुछ इस तरह का CMD ऑन होगा और कुछ रन होगा। और अगर आपने सही सारी चीज़ें की होंगी तो आपको जो स्क्रीन है वो मिरर होती हुई दिख जाएगी और इसकी quality one of the best होती है, वन ऑफ द बेस्ट. तो इस मेथड के अंदर सिर्फ आपको एक स्क्रिप्ट डाउनलोड करनी है Windows के अंदर और अपने मोबाइल में किसी भी तरह का कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं करना। तो अब बात करते हैं तीसरे मेथड की जो कि है पावर मिरर। ये एक बेसिकली सॉफ्टवेयर है जो कि अपनी एंड्रॉयड की स्क्रीन को Windows की स्क्रीन के ऊपर मिरर करने में कोशिश कर, मदद करता है। ये वाला software one of the best software हो सकता है उन लोगों के लिए जो लोग gaming के अंदर लाइव स्ट्रीम करने वाले हैं, क्योंकि आप इसके अंदर स्क्रीन तो मिरर कर ही पाते हो, इसके साथ साथ आप ऑडियो भी मिरर कर पाते हो। सेम ऑडियो आपको यहाँ पे अपने Windows के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा। और तीसरा ऑप्शन जो सबसे बेस्ट है इसके अंदर वो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। आप वहीं पर उसी टाइम पर स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर पाओगे।
तो सबसे पहले आपको Windows के अंदर APowerMirror जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है, जैसे कि मैंने कर रखा है ऑलरेडी। इसको ओपन करके दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को कि ये किस तरह का दिखाई देता है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वाईफाई और USB। आप चाहें जिस भी मेथड से अपने एंड्रॉयड मोबाइल को यहाँ पे मिरर करवा सकते हैं, बट USB वाला ज़्यादा बेटर रहता है क्योंकि उसमें आपको लैग या फिर किसी और तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। अब आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर जो APowerMirror एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद इसको ओपन करना है। पहली बार जब आप एप्लीकेशन ओपन करेंगे यहाँ पे कंटिन्यू का बटन होगा, इस पर क्लिक करने के बाद ये आपको स्टोरेज और लोकेशन की जो परमिशंस होती हैं वो मांगेगा, तो इसको अलाउ कर देंगे हम। मोबाइल और लैपटॉप को हम USB के थ्रू कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे चार्जिंग ओनली पे रखेंगे और अब ये कनेक्ट होने की कोशिश करेगा, लेकिन अगर ये कनेक्ट नहीं होता है इसका मतलब है आपके जो डेवलपर मोड है उसमें USB डीबगिंग इनेबल नहीं है। तो सबसे पहले आप लोगों को USB डीबगिंग ऑन करनी पड़ेगी। तो मेरे मोबाइल के अंदर भी USB डीबगिंग इनेबल नहीं है, तो इसे इनेबल करना पड़ेगा। सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग में आएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे अगर आपका डेवलपर मोड ऑन है तो डेवलपर मोड में आने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे USB डीबगिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको इनेबल कर देंगे। तो USB डीबगिंग इनेबल होते ही ये रिकनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। अगर आपका नहीं होता है तो USB को एक बार निकाल के फिर से लगा के फिर से ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे आपको अलाउ के लिए पूछेगा ये अपने मोबाइल के अंदर, तो इसको ऑलवेज करके ओके कर देंगे, वरना आपको हर बार ओके करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा इनेबल्ड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और ये फिर से रिकनेक्ट करने की कोशिश करेगा। ये सिर्फ प्रोसेस पहली बार जब आप कनेक्ट करेंगे तभी होगी, अगली बार ये चीज़ नहीं होगी।
तो आपके मोबाइल की स्क्रीन आपके विंडोज़ लैपटॉप के ऊपर मिरर हो चुकी है। अब यहाँ पे आपके मोबाइल पे एक और अलाउ करने के लिए आएगा कि ये कैप्चर कर सकता है आपकी स्क्रीन को, तो इसको अलाउ करेंगे। यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दिख रहा होगा म्यूट का, इसको अगर आप इनेबल कर देते हैं तो इसका मतलब है कि आप ऑडियो भी मिरर कर रहे हैं। और अब मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को किस तरह से ये वर्क कर रहा है। और यहाँ पे एक और स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन दिखाई देता है, इसकी वजह से आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर पाओगे आप अपने लैपटॉप के अंदर ही।
तीन मेथड आप लोगों के लिए रिकमेंडेड रहेंगे अगर आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल की स्क्रीन को अपने विंडोज़ लैपटॉप के ऊपर मिरर करना चाहते हो। और जो लास्ट मैंने दो ऑप्शन बताए थे, पावर मिरर और जो स्क्रिप्ट वाला, वो आपको Windows 7 और Windows 8 पे भी वर्क कर जाएगा। आई होप यार आप लोगों को ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और सब्सक्राइब कर देना दिए हुए नीचे लाल बटन पे। और जैसे आप लाल बटन को दबाओगे वो ऑटोमेटिक ग्रे हो जाएगा। और हम मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और।